कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और अपने परिवार के साथ होंगे। जैसा कि हमने वादा किया था कि लाएंगे instant bhature की रेसिपी, तो ये bhatura सिर्फ पंद्रह मिनट में बनके तैयार हो जाएगा और ये fule fule bhature आप भी एंजॉय कर सकेंगे बिना किसी तैयारी के। तो restaurant on your table by Swati में आप सबका स्वागत है। एक बड़े बर्तन में लिया है ढाई कटोरी मैदा, कटोरी सेम होनी चाहिए आगे जो भी काम करेंगे उसमें। तो ढाई कटोरी मैदे में हम ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच बेकिंग सोडा, एक चौथाई छोटा चम्मच eno और आधी कटोरी दही, जिस कटोरी से हमने मैदा नापी थी। और साथ में टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करिएगा। फ्लेवर और अच्छा करने के लिए ऐड कर सकते हैं कसूरी मेथी। अब हम ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच कुकिंग ऑयल और साथ में हमें चाहिए गुनगुना पानी। एक कटोरी आप ले लीजिए जिस कटोरी से मैदा नापी थी। अब देखते हैं कितना पानी लगेगा। थोड़ा सा सब कुछ मिक्स करने के बाद इसमें ऐड करेंगे एक अच्छे टेक्सचर के लिए, एक बाजार जैसे टेक्सचर के लिए एक से तीन चम्मच तक सूजी। तो धीमे धीमे हमें सूजी ऐड करनी है, तो दो चम्मच मैंने ऐड कर दिए। एक बार मिक्स कर लेते हैं जिससे सूजी, मैदा, सारे मसाले एक साथ मिल जाएं। अब हम लेंगे गुनगुना पानी। गुनगुने से हल्का सा तेज गर्म पानी है ये। और फिर इसको हम हल्के हल्के हाथों से मिक्स करते समय एक डो का टेक्सचर देंगे। तो ऐसा डो होना चाहिए जो ना ज़्यादा सख्त हो और ना ज़्यादा पतला हो। तो इस तरीके से हमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करना है, बस ख्याल रखना है क्योंकि गुनगुने से थोड़ा सा गर्म पानी ऐड कर रहे हैं, हल्के हाथों से करिएगा। और फिर देखिए दो चम्मच पहले डाला था, अब हम थोड़ी सूजी और ऐड कर रहे हैं, लगभग दो छोटे चम्मच इस समय और ऐड कर ली है। और ऐसे बीच-बीच में हम सूजी ऐड करते हुए इस डो को तैयार करेंगे। इससे वही टेक्सचर आता है जो बाजार में हल्का सा क्रिस्प मतलब कुरकुरे bhature होते हैं ना, बस वही वाला टेक्सचर आता है। तो देखिए डो कितना परफेक्ट हो चुका है। सूजी और ऐड करेंगे, लगभग हम दो चम्मच, दो छोटे चम्मच मतलब सूजी इस समय और ऐड करेंगे। ऐसे धीमे धीमे करके हमने अभी तक छः छोटे चम्मच सूजी को ऐड कर लिया है और इस तरीके से डो को बांधेंगे। अब हम हाथ में लेंगे थोड़ा सा तेल, थोड़ा सा बिल्कुल जरा सा समझिए एक चौथाई छोटा चम्मच तेल ऐड किया है और फिर डो को हम बाइंड करेंगे, मतलब बांधेंगे, क्योंकि इस डो को अब हम किसी बर्तन में बंद कर देंगे और इसको रखेंगे माइक्रोवेव में। कैसे रखेंगे बताती हूँ। अब माइक्रोवेव को आपको प्रीहीट कर लेना है कन्वेंशन मोड पे 200 डिग्री पर। हल्का तेल हाथ में लगा के इस तरीके से बैठा दिया है डो को। आधा कटोरी पानी टोटल लगा था।
और ढक्कन बंद करा है और 200 डिग्री पे माइक्रोवेव को प्रीहीट कर लिया है और इसको सिर्फ 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ दीजिए और 10 मिनट बाद अब आप अपने इस बोल को निकाल लीजिए। अब देखिए, देखा आपने कितना बढ़िया, कितना अच्छे से हमारा आटा फूल गया है, जस्ट डबल हो चुका है। अब इसको एक बर्तन में निकाल लेते हैं, जिसमें आपने आटा गूंथा था पहले उसी बर्तन में भी निकाल सकते हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ी सी मैदा। तो मैदा हमने कितनी ऐड की है, एक चौथाई कटोरी की नाप से, एक चौथाई कटोरी मैदा काफ़ी है। इसमें ऐड करिए और इसको थोड़ा सा गूँथ लीजिए। अब जो टेक्सचर आएगा बहुत आसानी से बेल जाएगा और बहुत परफेक्ट आपके bhature बनके तैयार होंगे। तो इस तरीके से हमने मैदे को डाल के एक अच्छा सा आटा गूँथ लिया है और हल्का सा तेल का इस्तेमाल किया है हाथ में लेके, जिससे एक सॉफ्ट डो बन जाए। तो डो हमारा बिल्कुल तैयार है। अब आप bhature बना सकते हैं। तो देखिए एक चौथाई कटोरी हमारी मैदा लगी थी। अब एक एक लेंगे बॉल्स और बस ऊपर से हल्का सा तेल लगाएंगे, जिससे ये हम अच्छे से बेल सकें। और फिर आप इसको बेलिए आसानी से, हल्का हल्का आप चाहे तो सूखी मैदा का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, ना ही ज़्यादा मोटा ना ही ज़्यादा पतला, जितना चाहे उतना बड़ा बनाइए और आसानी से इसको सेक लीजिए। तेल गरम करने के लिए रख दीजिए। अब हमें सेकना कैसे है वो भी बताती हूँ। तेल चेक कर लेते हैं गरम हो गया कि नहीं। देखिए ये जो बॉल डाली थी ऊपर आ गई है बिल्कुल, तो ये हमारा तेल बिल्कुल तैयार है। अब हमें फुल फ्लेम पे, मतलब तेज आंच में bhature की जो पूड़ी है उसे डालना है और दबाना है। बीच से अच्छे से दबाइए तो आपके जो ये जो bhature हैं फटाफट फूल जाएंगे। अब बिल्कुल वही टेक्सचर आएगा जो आप बाज़ार में खाते हैं। सिर्फ 15 मिनट की मेहनत में ये bhature बनके तैयार हो गए। कोई पहले से कोई भी तैयारी आपको नहीं करनी पड़ी। तो देखिए fule fule yummy yummy tasty tasty bhature तैयार है। छोले की रेसिपी पहले ही दे चुकी हूँ, तो ये वो छोले और ये bhature एंजॉय करिए और ज़रूर बनाइए। फिर से मिलूंगी एक अच्छी रेसिपी के साथ। Thank you for watching. रुकिए रुकिए, जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और फ्रेंड्स फैमिली में शेयर ज़रूर करिएगा। Bye bye.